Hello friends, welcome to golden career. एक बहुत ही अच्छी वीडियो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं RBI grade B की latest सैलरी कितनी है, पर्क्स कितने हैं। ये वीडियो आप पूरा देखिएगा और इस बात की मैं गारंटी दे रहा हूँ, वीडियो देखने के बाद आपका मन जरूर होगा कि इसके लिए हम प्रिपेयर कर लें, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा अच्छी जॉब है, बहुत ही अच्छे पर्क्स हैं यहाँ पर। मान के चलिए आपका कोई भी जो है खर्चा होना नहीं है, सारा का सारा जो पैसा है वो आरबीआई जो है पे करता है आपके लिए एंड आपको कोई भी इशू नहीं होने वाला है। अगर एक बार आप ये जॉब crack कर लेते हैं तो मान के चलिए, जैसे आप बोलते हैं ना, लोग बोलते हैं कि आईएएस की जॉब बहुत अच्छी है, तो बैंकिंग में ये आईएएस की जॉब है एंड इसके बाद प्रमोशंस भी होते हैं, बहुत ऊंचे लेवल तक भी आप पहुंच सकते हैं। तो वीडियो पूरी देखिएगा, आपको डेफिनेटली बहुत अच्छा लगेगा एंड आप अगर थोड़ा भी आप सीरियस हैं तो आप प्रिपेयर कर सकते हैं इसके लिए। चलिए देखिए, जो एक ऑफिसर होता है RBI grade B, उसकी सैलरी आ, कुछ पार्ट्स में डिवाइड है। जैसे एक तो आपकी होती है मंथली सैलरी जो आपको मिलती ही मिलती है। नंबर टू होते हैं आपके पर्क्स, ठीक है। तो आपकी सैलरी अलग होती है, पर्क्स अलग होते हैं। पर्क्स आपको मंथली भी मिल सकते हैं, साल भर में भी मिल सकते हैं, कुछ पर्क्स ऐसे हैं जो दो साल पे मिलते हैं, इस टाइप से अलग-अलग रहते हैं। तो हम पहले बात करेंगे कि आपकी सैलरी क्या है और उसके बाद हम बात करेंगे आपके पर्क्स क्या हैं। ये वीडियो आप देखने के बाद अगर आपको लगता है कि आपको प्रिपेयर करना है ग्रेड बी के लिए, ये तो बहुत अच्छी जॉब है, तो golden career की जो PREMIUM MEMBERSHIP है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, सिर्फ 99 रुपीज़ की मेंबरशिप है और उसमें आपको लाइफ टाइम की वैलिडिटी मिलती है। जो लोग ऑलरेडी मेंबर्स हैं उनके लिए मैं बता दूं कि हमने वहां पर आपको RBI grade B के लिए द कंप्लीट बैंकिंग इकोनॉमी और ग्रेड बी का फेज़ वन के लिए ये प्रैक्टिस सेट्स हैं, ये प्रैक्टिस सेट्स हैं, प्लस आपकी ये भी एक फेज़ टू के लिए बुक है और ये financial and non financial managers की एक करके बुक है जो RBI grade B के लिए बहुत अच्छी बुक है। चार सॉरी पांच books हमने आपको प्रोवाइड कर दी हैं। रिमेनिंग जो है आपको कुछ ग्रेड बी की books हम और प्रोवाइड करेंगे। जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि इस PREMIUM MEMBERSHIP में हम आपको हर एग्जाम की बुक देंगे, तो एल आई सी, एस एस सी और R R B, N T P C, bank insurance के एग्जाम्स के बाद हम आपको ये RBI grade B की books प्रोवाइड कर रहे हैं। इसमें हम प्रीवियस ईयर पेपर्स भी आपको प्रोवाइड करेंगे। डेफिनेटली मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मैं ग्रेड बी के लिए आपको प्रिपेयर करा सकता हूँ, बिल्कुल नहीं करा सकता हूँ, क्योंकि मुझे नहीं लगता है कि मैं एलिजिबल हूँ या मैं खुद भी प्रिपेयर इतने सीरियसली कर सकता हूँ। लेकिन आ, अगर मैं कर सकता तो मैं ज़रूर करता। बहुत ही अच्छी जो है जॉब है, लेकिन हाँ study material आपको मैं ज़रूर प्रोवाइड कर दूंगा। अब देखते हैं हम आ, कि आपकी मंथली सैलरी क्या है और उसके बाद पर्क्स क्या हैं। तो जो मंथली सैलरी है ग्रेड बी ऑफिसर का, अगर हम बात करें बेसिक पे की, तो ये है पैंतीस हज़ार एक सौ पचास रुपये। जो आपका अभी आप पर्क्स देखिएगा कितने अच्छे अच्छे हैं। जो ग्रेड पे होता है इनका वो होता है sixty eight hundred rupees starting में, स्पेशल पे होता है एट्टीन हंड्रेड रुपीज़। और हम अगर हम बात करें डीए की, डीएनएस अलाउंस, तो ये आपका प्रेजेंट में है एट्टी परसेंट के आसपास। मैं एग्जैक्ट फिगर नहीं बता पा रहा हूँ sir, eighty one point something, eighty one percent है, एट्टी वन पॉइंट समथिंग, इस ये है आपका एट्टी वन परसेंट के आसपास।
तो ये डीए किस पे कैलकुलेट होता है? देखिए basic pay plus grade pay plus special pay, इन तीनों का 81 परसेंट निकलेगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम जोड़ लेंगे, मैं आपको जोड़ के दिखा देता हूँ आपके सामने, 35150 प्लस 6800 प्लस 1800, ठीक है, इसका निकल जाएगा 81 परसेंट। तो कितना हो जाएगा, पैंतीस हज़ार चार सौ सैंतीस रुपये। तो यहाँ पर आपका आज की डेट में देखिए तो पैंतीस हज़ार चार सौ पचास मान लीजिए आप राउंड फिगर में, क्योंकि थोड़ा ज़्यादा ही डीए होगा, 81 पॉइंट समथिंग है, पैंतीस हज़ार चार सौ पचास आपका डीए हो गया। साथ में आपको क्या मिलता है, L C A local compensatory allowance वहां पर मिलता है, जो कि कितना है आपका, जो कि है आपका नाइन परसेंट ऑफ बेसिक पे। तो बेसिक पे का अगर हम नाइन परसेंट यहाँ पर निकाल लें तो हो जाएगा पैंतीस हज़ार एक सौ पचास multiplied by nine divide by hundred, three thousand one hundred and sixty three rupees. अब हम इन तीनों को ऐड कर देते हैं, आपकी ग्रॉस सैलरी निकल आएगी three five one five zero plus sixty eight hundred plus one eight double zero plus यहाँ पर आपका था कितना, पैंतीस हज़ार चार सौ पचास प्लस पैंतीस हज़ार चार सौ पचास और प्लस आपका साथ में निकल के आता है three one six three plus three one six three, ठीक है। तो eighty two thousand three hundred rupees आज की डेट में लगभग लगभग ग्रॉस सैलरी है। और अब आप बोलेंगे इसमें डिडक्शन क्या क्या होता है, तो इसमें डिडक्शन जो होता है वो आपका मेनली एनपीएस का होता है। कितना एनपीएस डिडक्ट होगा, बेसिक प्लस डीए मान लीजिए तो लगभग लगभग सात हज़ार रुपये एनपीएस डिडक्ट हो जाएगा। और बाकी आपका इनकम टैक्स आपका अलग अलग है, जितनी आपकी इन्वेस्टमेंट है जैसा है उस हिसाब से आपका होता है इनकम टैक्स का डिडक्शन। ये तो दोस्तों होगी बेसिक सैलरी स्टार्टिंग आपकी। सैलरी में तो वो मज़ा है ही नहीं जो इनके पर्क्स में है। इनके पर्क्स क्या क्या हैं हम वो बात करते हैं। देखिए पहले तो आपकी जो पोस्टिंग होगी वो स्टेट कैपिटल्स में होगी हमेशा, सिर्फ यूपी की केस छोड़ दीजिए, उत्तर प्रदेश में लखनऊ एंड कानपुर दो जगह आरबीआई के ऑफिस हैं, बाकी मोस्टली सारे स्टेट्स में स्टेट कैपिटल्स में है। कोई रूरल पोस्टिंग का झंझट नहीं है, कहीं पर कोई झंझट नहीं है, कहीं आपका रिमोट एरिया में ट्रांसफर हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। नंबर दूसरी बात है, आपको रहने के लिए सिटी सेंटर में, सिटी के सबसे अच्छी जगहों पर आपको आरबीआई के एकोमोडेशन मिलते हैं। इन केस एकोमोडेशन नहीं है तो आपको लीज की फैसिलिटी मिलती है, मतलब आपको रेंट मिलता है, आप जो है किराए पर ले लीजिए, उसका रेंट आपको जो है आरबीआई पे करेगी। वो अलग-अलग सिटी में वेरी करता है, 25 से लेकर के चालीस हज़ार रुपये पर मंथ सिर्फ आपको रेंट रेंट के मिलते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका लीज का। उसके बाद आपको मंथली अलाउंस में पेट्रोल मंथली मिलता है, 200 लीटर पर मंथ आपको पेट्रोल मिलता है। कहाँ पर? मुंबई में। अगर आपकी पोस्टिंग मुंबई नहीं है तो आपको मिलता है 180 लीटर पर मंथ पेट्रोल कहाँ पर? दिल्ली, चेन्नई, कोलकाता, अहमदाबाद, हैदराबाद एंड बेंगलुरु। इन शहरों में अगर आपकी पोस्टिंग है तो आपको 180 लीटर पर मंथ मिलता है। इसके अलावा किसी भी शहर में आपकी पोस्टिंग है तो आपको 150 लीटर पर मंथ पेट्रोल मिनिमम इतना तो मिलना ही है। 150 लीटर पर मंथ पेट्रोल की कॉस्ट आप जोड़ लीजिए कितना हो गया, आजकल 80 रुपये में पेट्रोल चल रहा है, आप जोड़ सकते हैं 12 से पंद्रह हज़ार रुपये का पेट्रोल की कॉस्ट वेरी करती है। पर मंथ आपको पेट्रोल मिलता है, 25 से चालीस हज़ार रुपये का पर मंथ आपको लीज मिलती है। उसके बाद आपको मंथली क्या होता है, हाउस होल्ड के लिए आपको five thousand rupees per month RBI pay करती है, ठीक है। और आपके इंटरनेट के बिल के लिए, इंटरनेट कनेक्शन के लिए आपको two thousand rupees per month pay करती है। उसके बाद आपको इक्विपमेंट, जो भी आपके घर पे इक्विपमेंट्स हैं डिफरेंट डिफरेंट इक्विपमेंट, उनके मेंटेनेंस के लिए आपको five hundred rupees per month pay करती है, ठीक है। और आपको पर मंथ क्या मिलता है, न्यूज़पेपर, कितना, nine hundred rupees per month आपको न्यूज़पेपर का पे करती है। अगर आपने घर में लैंडलाइन फ़ोन लगवा रखा है, लेकिन सिर्फ लैंडलाइन लगा हुआ है तो उसी केस में है, तो उस केस में आपको तेरह सौ रुपये पर मंथ लैंडलाइन के चार्जेस पे करती है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन के लिए आपका बिल आरबीआई पे करती है, one thousand rupees per month आपके मोबाइल फ़ोन का बिल भी आरबीआई जो है वो पे करती है। इसके अलावा आपको मिलते हैं सोडेक्सो मील कूपन, ठीक है। सोडेक्सो कूपन जो होते हैं वो आपको कितने मिलते हैं, thirty six hundred rupees per month के जो है वो कूपन मिलते हैं। थर्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ के कूपन मतलब ये कैश नहीं मिलता है, ये सोडेक्सो कूपन एक तरह का कूपन होता है जो पेपर के फॉर्मेट में होता है, वो छत्तीस सौ रुपये की वैल्यू का आपको मिल जाएगा। वो कूपन आप सपोज बिग बाजार लेके गए तो वहाँ भी वैलिड होते हैं। आपने छत्तीस सौ रुपये की शॉपिंग कर ली और उनको ये कूपन दे दिए, आपका काम हो गया। तो ये सोडेक्सो मील कूपन बहुत से स्टोर्स हैं जहाँ पर वैलिड हैं, वहाँ पर आपको मिलते हैं। आप जाइए बिग बाजार में शॉपिंग करिए, अपने लिए ग्रॉसरीज लीजिए, सामान लीजिए और ये मील कूपन वहाँ पर दीजिए, आपको कुछ भी पे नहीं करना है। तो ये आपको वहाँ पर पर्क्स मिलते हैं। इसके अलावा ये तो इतना आपको हर मंथ मिलता ही मिलता है, ठीक है। इसके अलावा आपको क्या मिलता है, books पढ़ने के लिए, ताकि आप अपडेटेड रहें, उसके लिए books ग्रांट बोलते हैं उसे, books ग्रांट बोलते हैं, वो आपको एट थाउजेंड रुपीज़ हर ईयर मिलता है books पढ़ने के लिए, ठीक है। डिक्लेरेशन बेसिस पे सिर्फ आप मतलब छोटी मोटी बीमारियां होती हैं, आप उनका क्लेम नहीं लेते हो। देखिए जितना भी आपका मेडिकल का खर्चा होगा, आप एडमिट होते हो, वो कितने भी दो लाख, चार लाख, छः लाख जितना भी खर्चा आ जाए, कोई बीमारी होगी, वो पूरा का पूरा बैंक पे करती है। इसके अलावा छोटी मोटी बीमारियां जो आप क्लेम नहीं कर पाते हो, उनके लिए आपको मेडिकल डिक्लेरेशन बेसिस पे कि भाई इस साल हमारा इतना खर्चा आया है और इसके लिए हमें आप पैसे पे कर दीजिए, तो ऑन डिक्लेरेशन बेसिस आपको मेडिकल मिलता है thirteen thousand rupees per year.
ठीक है, ब्रीफ केस के लिए आपको भी पैसे मिलते हैं पैंसठ सौ रुपये per year, six thousand five hundred rupees per year आपको मिलते हैं। उसके बाद आपको स्पेक्टिकल्स के लिए भी पैसे मिलते हैं, कितने? बहुत पैसे मिलते हैं, तेरह हज़ार रुपये पर टू ईयर। हर दो साल में चश्मा चेंज करने के लिए आपको तेरह हज़ार रुपये मिलते हैं। तेरह हज़ार रुपये आपके लिए, अगर आपकी वाइफ के भी चश्मा लगा हुआ है तो तेरह हज़ार रुपये उसके लिए भी मिलेंगे। ठीक है, ये आप हर दो साल पे आपको मिलते हैं, हर साल आपको ये नहीं मिलता है। लेकिन तेरह हज़ार रुपये मोर देन इनफ होते हैं, आप आराम से दो चश्मे तो आराम से बनवा सकते हैं, आप अच्छी क्वालिटी के भी, तो आप और आपकी वाइफ के लिए मिलता है। उसके बाद आपको सॉरी एल एफ सी मिलती है, लीव फेयर कंसेशन। एल आपको हर दो साल पे मिलती है, कितनी? Eighty six thousand rupees per person. घूमने जाने के लिए आपको मिलता है eighty six thousand rupees per person हर दो साल पे, एवरी टू ईयर। ठीक है, यहाँ पर आपको आपको, आपकी वाइफ को, आपके माता पिता, आपके बच्चे, जो भी आप पे डिपेंडेंट हैं, उन सब के लिए मिलेगा, लेकिन मैक्सिमम लिमिट है, मैक्सिमम आपको चार लोगों का ही मिलेगा। ठीक है, ये आपको मिलता है। उसके बाद आपको मिलता है चिल्ड्रन एजुकेशन के लिए, भाई आपके पास बच्चे हैं वो पढ़ेंगे भी तो, तो उनकी एजुकेशन के लिए आपको seven thousand rupees per month per child मिलता है। उनकी पढ़ाई के लिए सात हज़ार रुपये पर चाइल्ड पर मंथ मिलता है आपको, लेकिन मैक्सिमम दो बच्चों के लिए ही मिलता है, ऐसा नहीं आपके चार पांच बच्चे हैं आपको सबके लिए मिलेगा। ठीक है, उसके बाद आप भाई रहेंगे तो आप कुछ अपने मन का फर्नीचर भी लेंगे, तो फर्नीचर के लिए आपको मिलता है two lakh rupees every five years पे। ठीक है, हर पाँच साल पे दो लाख रुपए मिलते हैं नए फर्नीचर के लिए। उसके बाद कुछ मुझे याद नहीं है एग्जैक्टली, पता नहीं चल पाया एक्चुअली मुझे, आठ दस हज़ार रुपये या पाँच छः हज़ार रुपये कुछ है, वो हर साल इस फर्नीचर की मेंटेनेंस के लिए मिलते हैं। भाई पॉलिश कराना है, पेंट कराना है, जैसा भी फर्नीचर आपका है उसकी मेंटेनेंस के लिए हर साल मिलते हैं। बाकी नया खरीदने के लिए दो लाख रुपये आपको मिलते हैं हर पाँच साल में। तो ये यहाँ पर RBI grade B के आपके पर्क्स हैं। अब आप इनको जोड़ लीजिए, कितनी अच्छी जॉब है, कोई खर्चा नहीं है, रहने का खर्चा बैंक देती है, फ़ोन का बैंक देती है, मील कूपन बैंक देती है, books का, स्पेक्टिकल्स का, बैंक का, एलएफसी का, घूमने का, बच्चों की फ़ीस का, ठीक है, ये सारे पैसे आपको बैंक ही देती है। करना क्या है, पढ़ना बहुत है, पढ़ने के बाद एक बार जॉब निकल गई फिर तो मज़े ही मज़े हैं, फिर आपको कोई भी दिक्कत नहीं है। तो ये आपके साथ मुझे शेयर करना था, मुझे लग रहा था आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगी, जिसमें मैंने एग्जैक्ट सैलरी कैलकुलेशन दिखाया है, बनाया पहले भी था लेकिन एग्जैक्ट सैलरी कैलकुलेट करके नहीं दिखाया था। तो उसके बाद अगर आपको पढ़ाई स्टार्ट करनी है तो books हम आपको बहुत सी प्रोवाइड कर रहे हैं, आप फटाफट हमारी golden career की PREMIUM MEMBERSHIP लीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। और यहाँ पर पांच books प्रोवाइड की हैं, बाकी हम प्रीवियस ईयर पेपर्स और books भी लेकर आ रहे हैं। सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़ की ये मेंबरशिप है और जो इसकी वैलिडिटी है वो लाइफ टाइम के लिए है। ये RBI grade B के साथ और बहुत से एग्जाम है, कंप्यूटर की books हैं, जेआईबी हो गई और सीईटी हो गई और आपके एसएससी के एग्जाम्स हो गए, एलआईसी insurance हो गया, आरआरबी, आईबीपीएस, एसबीआई, ये सारी books यहाँ पर अवेलेबल हैं। RBI grade B की books सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में होंगी एंड RBI grade B का सिलेबस भी हम आपके साथ जल्द ही शेयर करेंगे।
उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। प्लीज़ आप इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा, अच्छी लगे तो प्लीज़ शेयर कर दीजिएगा। उम्मीद करता हूँ आप शेयर जरूर करेंगे। Thank you and all the very best for your future.